शिवसेना जिंदाबाद धनुष्यबाण जिंदाबाद।
चाहे दिल्ली में तमाम प्रतिबंधों के बावजूद भी यदि हम प्रदूषण की बात करते हैं तो दिल्ली का AQI लेवल गंभीर श्रेणी में पहुंचा हुआ है। देखिए, pollution के सॉल्यूशन की जगह राजनीति जोरों पर है। बीजेपी दिल्ली की आप सरकार पर आरोपों की झड़ी लगा रही है तो आपने बीजेपी पर हमला बोल दिया है। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री ने भी news india से खास बातचीत में कहा कि pollution के लिए बीजेपी ही जिम्मेदार है।
तमाम प्रतिबंधों के बावजूद भी दिल्ली में AQI लेवल गंभीर श्रेणी में पहुंच चुका है। बात करने के लिए पर्यावरण मंत्री Gopal Rai जी हमारे साथ मौजूद है। गोपाल जी, दिल्ली में तमाम प्रतिबंध लगे हुए हैं, GRAP-3 भी लागू कर दिया गया है, लेकिन फिर भी AQI लेवल की बात की जाए तो वो चार सौ, साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ के बीच बना हुआ है। क्या कहेंगे?
देखिए, दिल्ली के अंदर हम प्रदूषण कम करने में लगे हैं और दिल्ली के चारों तरफ से भारतीय जनता पार्टी की सरकारें pollution को बढ़ाने में लगी हुई हैं, तो उसका असर दिल्ली के लोगों को झेलना पड़ रहा है। दिल्ली के रिसर्च जो सामने आई है, दिल्ली के अंदर के सोर्सेज से 30% pollution है, 70% बाहर से आ रहा है। हम दिन रात प्रयास कर रहे हैं कि उसको कम किया जाए, लेकिन बाहर की भाजपा की सरकारें लगातार बढ़ा रही हैं। प्रतिबंध होने के बावजूद डीजल BS4 की बसें उत्तराखंड भाजपा की सरकार भेजी जा रही है, उत्तर प्रदेश में भाजपा की सरकार, राजस्थान भाजपा की सरकार, हरियाणा भाजपा की सरकार, चारों तरफ से डीजल की बसें क्यों भेजी जा रही हैं? क्या कारण है, मकसद क्या है उसका? जब CAQM ने प्रतिबंध लगा दिया, उसके बाद भी बसें दिल्ली में भेजने का क्या मकसद है? दूसरी तरफ आश्चर्यजनक घटना हो रही है। हम सब जानते हैं कि पंजाब में पराली घटनाएं ज्यादा होती थी। 2 साल पहले जब हमारी सरकार बनी पंजाब में, 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच में 47,000 पराली जली थी। 2 साल में हमने काम किया, उसे 7,500 पे लाके खड़ा कर दिया। इसकी उल्टी गंगा बह रही है। उत्तर प्रदेश में भाजपा की सरकार में 1500 थी 2 साल पहले घटनाएं, 500 होनी चाहिए थी, अब 2,500 हो गई। तो ये साफ दिख रहा है कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार pollution घटाने में जुटी हुई है और भारतीय जनता पार्टी की सरकारें चारों तरफ से pollution बढ़ाने में जुटी हुई हैं।
सर, आप लोग लगातार भाजपा के ऊपर निशाना साध रहे हैं। कल आपने कश्मीरी गेट ISBT का भी निरीक्षण करा, वहां पर भी BS4 की कई बसेस देखने को मिली। तो अब ये दिल्ली में एंटर ना करें, इसको लेकर और क्या सख्त रुख अब दिल्ली सरकार अपनाने वाली है?
मेरा सवाल है कि भाजपा की सरकारें भेज क्यों रही हैं जब प्रतिबंधित हैं वो गाड़ियां? तो डिपो से चल रही हैं तब तो यहां आ रही हैं, सरकारी गाड़ी है, कैसे वहां से भेजी चल रही है गाड़ी वो? भाई दिल्ली के अंदर तो प्रवेश करती है तब गाड़ी जब NCR का बॉर्डर क्रॉस करती है। पूरे NCR में प्रतिबंध है जहां भाजपा की सरकारें हैं, बस अंदर आ कैसे रही है? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकारें इसमें शामिल हैं भेजने में। क्यों भेज रही हैं वो?
सर, वहीं एक सवाल ये भी उठता है कि भाजपा और दिल्ली के उपराज्यपाल ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जो प्रतिबंध अब लगाए जा रहे हैं प्रदूषण बढ़ने पर, वो पहले से ही लगा देते तो इस तरीके की स्थिति दिल्ली में नहीं होती।
पहले लगा देते तो ये डीजल की बसें CNG में बदल देते, इलेक्ट्रिक बस चला देते फिर।
अरे जब काम नहीं किया, हमने काम किया तो आज इलेक्ट्रिक बस चल रही है सड़क पे, हमने काम किया तो डीजल का जनरेटर बंद है, 24 घंटे बिजली दे रहे हैं, हमने काम किया तो 100% हमने जो है पोल्यूटेड इंडस्ट्री को चेंज कर दिया। भारतीय जनता पार्टी की सरकार कह रहे हैं कि प्रतिबंध पहले लगता, अरे प्रतिबंध लगने के बाद डीजल की बसें ये भेज रहे हैं। मेरा निवेदन है कि काम करें, ये दिल्ली के लोगों के साथ जो pollution का बदला ले रहे हैं ये ठीक नहीं है।
सर, कृत्रिम वर्षा को लेकर क्या विचार बनाया जा रहा है? क्या कृत्रिम वर्षा के लिए जो आपने केंद्र सरकार के सामने प्रस्ताव रखा था उसका कोई अब तक रिप्लाई आ पाया?
अब देखो, यही बड़ी बात है, दिल्ली के लोगों को भाजपा की सरकारें pollution चारों तरफ से भेज रही हैं, फैला रही हैं। केंद्र सरकार से डेढ़ महीना हो गया चिट्ठी लिखते हुए, मीटिंग करेंगे नहीं करेंगे इसका जवाब नहीं, परमिशन देंगे नहीं देंगे इसका जवाब नहीं, पूरी केंद्र सरकार मौनी बाबा बन के बैठी है। तो इससे साफ दिख रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की मंशा क्या है, pollution बढ़ाओ, दिल्ली वालों को परेशान करो।
सर, दिल्ली में pollution को रोकने के लिए दिल्ली सरकार ने तमाम काम करे, ऑटो वाटर स्प्रिंकलिंग मशीन्स चल रही हैं, तमाम प्रतिबंध लगाए गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए तो इस आरोप प्रति आरोप के बीच में दिल्ली की जनता फंसती हुई नजर आ रही है। दिल्ली की जनता को ही इस भारी प्रदूषण का सामना करना पड़ रहा है।
नहीं तो, तो भारतीय जनता पार्टी, भाई हम इलेक्ट्रिक बस चला रहे हैं तो हम आरोप लगा रहे हैं, और वो डीजल की बसें भेज रहे हैं तो प्रत्यारोप कर रहे हैं। भाई उनका काम, भारतीय जनता पार्टी तो साफ दिख रहा है कि जानबूझ करके दिल्ली में pollution को फैलाना चाहती है। क्यों फैलाना चाहती है, इसका जवाब तो देना पड़ेगा भाजपा की सरकारों को।
जिस तरीके से प्रदूषण का स्तर दिल्ली में बना हुआ है, क्या आगे ऑड इवन लगने की संभावना जारी है?
देखिए, हर चीज पे नजर है, जो भी जरूरी कदम हुआ सरकार उठा रही है, लेकिन भाजपा की सरकारों से मेरा निवेदन है ये pollution जानबूझ करके फैलाना बंद करिए। घटा नहीं सकते हो तो बढ़ाने के आपका हक नहीं है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। ये थे हमारे साथ पर्यावरण मंत्री Gopal Rai, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि नज़र पूरी स्थिति पे बनाई हुई है, अगर जरूरत पड़ेगी तो आगे उसी हिसाब से कदम उठाया जाएगा, लेकिन भाजपा की सरकार ये प्रदूषण अगर कम नहीं कर सकती तो उसे बढ़ाने का भी काम ना करे। वीडियो जर्नलिस्ट भूषण के साथ भावना, News India, दिल्ली।
लाडकी बहीण माझी, लाडका युवा, सगळ्यांपुढे आपुला शेतकरी हवा.
शिवसेना जिंदाबाद, धनुष्यबाण जिंदाबाद, शिवसेना जिंदाबाद, धनुष्यबाण जिंदाबाद, शिवसेना जिंदाबाद, धनुष्यबाण जिंदाबाद।